हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? सभी का कैप ऑफ एजुकेशन में स्वागत है। आज हम लोग Chemistry के बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Packing Efficiency। यानी कि हम लोग देखेंगे कि एक यूनिट सेल के भीतर कितने एटम्स को भरे जा सकते हैं, कितने कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो है वो भरे जा सकते हैं, कि यूनिट सेल के अंदर कितना वो जगह छेकेगा, कितना उसका खाली जगह रह जाएगा। इसको हम लोग पढ़ेंगे स्टूडेंट्स Packing Efficiency। आज हम लोग स्टार्ट करते हैं Packing Efficiency in solid. Packing Efficiency तो Chemistry के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Packing Efficiency को percentage Packing Efficiency, percentage Packing Efficiency, इसको हिंदी में अगर बोले हम लोग तो इसे बोलेंगे sankulan chhamta, प्रतिशत sankulan chhamta। तो इसको हम लोग देखेंगे आज और इसमें हम लोग जानेंगे कि एक यूनिट सेल के भीतर जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो कितने स्पेस को जो है ऑक्यूपाइड कर सकते हैं, कितने स्पेस को वो घेर सकते हैं, इसको देखेंगे, यानी कि Packing Efficiency। तो परसेंटेज Packing Efficiency यानी कि percentage of space occupied by the constituent particles in unit cell is called Packing Efficiency। तो हम लोग इसको जानेंगे स्टूडेंट, sankulan chhamta है क्या, यानी कि कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स द्वारा घेरे गए जो स्पेस होंगे, स्थान होंगे, उनके परसेंटेज वैल्यू को, प्रतिशत मान को Packing Efficiency कहेंगे। यानी कितनी क्षमता है कि कोई एटम कितना यूनिट सेल को घेर सकता है, कोई कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कितना यूनिट सेल को घेर सकता है और कितने वाइड्स रह जाएंगे। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स अगर हम लोग बात करें तो इसके डेफिनेशन को आप लिख सकते हैं। तो इसके डेफिनेशन को हम लोग इस प्रकार बड़े ही आसानी से लिख सकते हैं कि constituent particles, constituent particles, particles द्वारा घेरे गए, घेरे गए स्पेस या स्थान के प्रतिशत, प्रतिशत मान को Packing परसेंटेज पीई, इसको हम लोग शॉर्टकट में पीई लिख सकते हैं, परसेंटेज पीई कहते हैं। कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स द्वारा घेरे गए स्थान के प्रतिशत मान को परसेंटेज पीई कहते हैं। तो बहुत ही आसानी से आप इसको समझ सकते हैं। तो इसको निकालेंगे किस प्रकार से, इसको किस तरह से डिटरमाइन करते हैं, इसके Packing Efficiency को किस तरह से निकालते हैं, उसके फॉर्मूला को हम लोग यहाँ से देखते हैं। परसेंटेज पीई को आप इसके फॉर्मूला से भी डिफाइन कर सकते हैं। जैसे मैं इसे लिख दूं, यहाँ पर मैं इसे इस प्रकार लिख दूं, Z इंटू प्रत्येक गोले का, प्रत्येक गोले यानी प्रायः यहाँ पर हम लोग गोला किसको ले लेते हैं, एटम को, प्रत्येक गोले का आयतन और नीचे में यूनिट सेल का आयतन, यूनिट सेल यानी cubic unit cell, cubic unit cell का आयतन गुने 100। ये है फॉर्मूला। इस फॉर्मूला से आप packing efficiency को निकाल सकते हैं। Z क्या है यहाँ पर? एक यूनिट सेल में, यूनिट सेल में जितने एटम्स होंगे उसको Z लिखेंगे यहाँ पर, परमाणु की संख्या, प्रत्येक गोले का आयतन और इसके नीचे अपॉन क्यूबिक यूनिट सेल का आयतन गुने 100। ये इसका फॉर्मूला हो गया। सभी लोग जानते हैं कि परसेंटेज पीई के लिए, अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे Z प्रत्येक गोला, गोला का आयतन क्या होता है, four by three pi R cube, आपने पढ़ा होगा four by three pi R cube, आपने टेंथ में पढ़ा होगा गोले का आयतन। और यूनिट सेल कैसा है, क्यूब है, तो क्यूब का जो आयतन होता है, वॉल्यूम होता है, उसको हम लोग लिखते हैं ए क्यू इंटू वन हंड्रेड। तो ये एक फॉर्मूला हो गया। आप इस फॉर्मूला के बेसिस पर आराम से जो भी आपने यूनिट सेल के टाइप्स को पढ़ा है, F C C, B C C, F C C, H C P या सी सी पी, उनमें कितने जो है परसेंटेज पी होंगे, packing efficiency होंगे, उसको आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो इसे आप नोट कर लें। फिर हम लोग देखते हैं एक एक करके एफसीसी में, बीसीसी में और एफसीसी में कितने packing efficiency का वैल्यू होता है, कैसे उसको डिटरमाइन करेंगे। हम लोग चलते हैं packing efficiency in SCC, simple cubic unit cell में packing efficiency कितना होगा। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स जानेंगे हम लोग कि packing efficiency निकालने का फॉर्मूला क्या है। तो अभी-अभी आपने देखा कि परसेंटेज पीई निकालने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे Z into प्रत्येक गोले का आयतन, प्रत्येक गोले का आयतन। गोला यहाँ पर हम लोग मेनली एटम को मान सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे प्रत्येक गोले का आयतन और नीचे हो जाएगा cubic unit cell, cubic unit cell का आयतन, क्यूबिक यूनिट सेल का आयतन और गुने में हो जाएगा यहाँ पर 100। ये तो हो गया फॉर्मूला। यानी हम लोगों को चाहिए क्या क्या, हम लोगों को Z चाहिए, तो एससीसी में Z सभी लोग जानते हैं 1 होता है। हम लोगों को गोले का आयतन चाहिए, प्रत्येक गोले का आयतन चाहिए, तो सबसे पहले आयतन निकालने के लिए यानी फॉर्मूला को आप इस तरह से लिखते हैं Z into four by three pi R cube upon A cube into one hundred. तो यहाँ पर आपको रेडियस चाहिए। अब अगर रेडियस अगर आपको पता चल जाए तो आसानी से आप इसको बना सकते हैं। तो आपको चाहिए यहाँ पर क्या स्टूडेंट्स, रेडियस चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग इसका एक पिक्चर देखते हैं। इस तरह से हम लोग एक यूनिट सेल का एक फेस ले लेते हैं। पूरा यूनिट सेल यहाँ पर बनाने की ज़रूरत नहीं, आप एक यूनिट सेल जो क्यूबिक यूनिट सेल होगा, सभी लोग जानते हैं क्यूबिक यूनिट सेल को, पहले भी पढ़ चुका है आप लोगों ने इसे। इस यूनिट सेल का हम लोग क्या करते हैं, एक फेस ले लेते हैं। इस क्यूबिक यूनिट सेल का हम लोग एक फेस ले लेते हैं, जैसे ये लैटिस पॉइंट है, एक फेस लेते हैं। अब यहाँ से यहाँ तक स्टूडेंट्स देखेंगे कि यहाँ से यहाँ तक क्या है, इसके लिए ये एज लेंथ है, यानी किनारे की लंबाई या भुजा की लंबाई हम लोग कहते हैं। और अगर हम लोग बात करें तो इस कॉर्नर पर एटम्स मौजूद होंगे, इस तरह से एटम मौजूद होंगे। इसके अलावा देखें तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं, थोड़ा सा और बड़ा करेंगे। यहाँ पर एक एटम मौजूद होगा और यहाँ पर एक एटम मौजूद होगा। अब हम लोग यहीं पर से जो है हम लोगों को मेनली निकालना क्या है, सबसे पहले जान रखें आप कि आर चाहिए आपको, रेडियस चाहिए। तो रेडियस अगर आपको पता चल जाए, इसका वैल्यू पता चल जाए, ये इसका जो मान है वो, तो आप आसानी से इसका जो Packing Efficiency फाइंड कर सकते हैं। आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक देख लें है क्या, ए, यानी कि भुजा की लंबाई या किनारे की लंबाई। और अगर हम लोग बात करें इस दोनों गोले में बात, बात करें तो ये इसका सेंट्रल पॉइंट है और इस सेंट्रल पॉइंट से ये इसके परिधि को मिला रहा है, यानी ये हो गया यहाँ पर से रेडियस। इसी तरह से इसके सेंट्रल पॉइंट से यहाँ परिधि को मिला रहा है, ये रेडियस हो गया। तो अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर से हम लोग आसानी से लिख सकते हैं इस तरह से, A is equal to R plus R is equal to two R, यानी कि आसानी से आप लिख सकते हैं R is equal to A by two. तो अगर हम लोगों के पास आर का वैल्यू आ जाता है ए बाई टू, तो हम लोग बहुत ही आसानी से इसको जो है सॉल्व कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इस फॉर्मूला पर सेट करते हैं हम लोग, percentage P E is equal to Z, Z का वैल्यू एक देंगे, यहाँ पर फोर बाई थ्री है और पाई का वैल्यू बाईस और नीचे में बटे में क्या होगा सात, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आर का वैल्यू ए बाई टू का होल क्यूब। अब यहाँ पर से हम लोग क्या करते हैं ए क्यूब को लिख देते हैं और यहाँ हो जाता है वन हंड्रेड। अब इसी तरह स्टूडेंट्स हम लोग आगे इसका कैलकुलेशन करेंगे तो वन से सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, बात वही पड़ेगा। यहाँ से हम लोग लिखते हैं four into twenty two upon twenty one into A cube upon eight, और यहाँ से फिर हम लोग लिखते हैं कितना वन हंड्रेड इंटू ए क्यूब। इसको आगे बढ़ाएं हम लोग स्टूडेंट, तो इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं आगे बढ़ा करके, ये ए क्यू से ए क्यू क्या होगा कैंसिल हो जाएगा। तो हम लोग यहीं पर क्या करते हैं ए क्यू से ए क्यू को कैंसिल कर देते हैं। कैंसिल करने के बाद क्या आता है four into twenty two upon twenty one into eight into one hundred. अब यहाँ से क्या करते हैं हम लोग, इसको काटते हैं, दो मरतबा कट जाएगा, फिर इसको काटते हैं हम लोग, ग्यारह मरतबा कट जाएगा। और यहाँ से हम लोग क्या लिखते हैं, यहाँ से हम लोग लिखते हैं ग्यारह सौ और नीचे में कितना हो जाएगा? ट्वेंटी, बावन पॉइंट तीन आठ इसका परसेंटेज Packing Efficiency आ गया। परसेंटेज Packing Efficiency अगर हम लोग बात करें तो कितना आ गया? बावन दशमलव तीन आठ। ये तो हो गया बात की Packing Efficiency की बात हो गई। अगर हम लोग इसी में वाइड निकालना चाहें, इसका वाइड कितना होगा, तो बहुत ही आसान है, यानी कि इतना जगह छेकेगा, एटम्स जो है वो इतना जगह को छेक लेगा और खाली कितना रह जाएगा, तो 100 माइनस 52.38 या 47.62% ये वाइड आ जाता है। ये दोनों आपको काम आएगा। लोग स्टूडेंट्स देखेंगे Packing Efficiency in BCC, body centred cubic unit cell में Packing Efficiency, percentage PE in BCC, body centred cubic unit cell में sankulan chhamta. अब हम लोग इसको देखेंगे स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले आप इसको एक यूनिट सेल से देख लें, थोड़ा आसानी हो जाएगा आपको समझने में भी। एक क्यूबिक यूनिट सेल हम लोग यहाँ पर बनाते हैं और आप जानते हैं कि एक क्यूबिक यूनिट सेल में प्रत्येक कॉर्नर पर एटम्स होते हैं और प्रत्येक कॉर्नर पर एटम होते हैं, इसके अलावा बॉडी में एटम होते हैं। क्यूबिक यूनिट सेल में प्रत्येक कॉर्नर पर एटम और बॉडी में एटम उपस्थित होते हैं। तो अगर स्टूडेंट्स हम लोग इसको देखें, अगर हम लोगों को इसका Packing Efficiency चाहिए तो फॉर्मूला आपने देखा है, आपको क्या चाहिए, रेडियस पता करना है। अगर रेडियस पता चल जाता है तो बहुत ही आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर हम लोग इसके एक पार्ट को ले लें इस तरह से, इसके एक पार्ट को ले करके हम लोग अगर सॉल्व करना चाहें तो इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। अगर मान लिया जाए ये इसका एक पार्ट हम लोग लेते हैं, ये एटम है इस तरह से, ये इस तरह से कॉर्नर पर एटम है और फिर बॉडी में एटम है, ठीक है। अगर हम लोग इसको इस, इस तरह से मान लें तो यहाँ से आप देखेंगे कि बहुत ही आसानी से आप देख सकते हैं कि अगर इसके बीचों बीच में अगर बॉडी से होता हुआ बीचों बीच में अगर एक लाइन दिया जाए तो इस लाइन को हम लोग बोलते हैं body diagonal, body diagonal, body diagonal बोलते हैं। इस बॉडी डायगोनल के लिए अगर क्यूब के बॉडी डायगोनल यानी कि क्यूब के जो मतलब विकर्ण होंगे, क्यूब के जो अंदर का विकर्ण होगा, उस विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप सबसे पहले इसको देख लें, इसको समझ लें, फिर हम लोग बॉडी डायगोनल के फॉर्मूला को देखेंगे। तो देखेंगे यहाँ से हम लोग अगर इसके हम लोग इस, अ, सेंटर पॉइंट से इसके परिधि को मिलाएं, यहाँ एक सेंटर पॉइंट दे दे, इसको यहाँ से मिलाएं, इसको यहाँ से और इसको इसके सेंटर पॉइंट से मान लेते हैं, मिलाते हैं। तो यहाँ पर ये एक रेडियस, एक यहाँ पर एक रेडियस, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर रेडियस हो जाएगा। यानी कि अगर हम लोग बात करें ए बी सी और डी की, तो ए सी जो हो जाएगा, ए सी क्या होगा वो हम लोग इस तरह से देखते हैं, इसको मैं दूसरे मार्कर से लिखता हूँ। ए सी जो है, ए सी क्या होगा, ए सी ये हो जाएगा क्यूब का विकर्ण हो जाएगा, विकर्ण यानी डायगोनल हो जाएगा। और क्यूब का, क्यूब का विकर्ण जो होता है वो होता है अंडर रूट थ्री ए, यानी कि रूट थ्री गुने भुजा, ये होता है क्यूब का विकर्ण। तो एसी को आप आराम से लिख सकते हैं R plus R plus R plus R is equal to root three A लिख सकते हैं आप, इस तरह से आप लिख सकते हैं आसानी से। ये हो जाएगा four R is equal to under root three A, इसलिए आर का वैल्यू क्या हो जाएगा under root three A by four. देखिए जो हम लोगों को चाहिए था वो पता चल गया हम लोगों को। अब आसानी से आप फॉर्मूला को पर जो है इसको सेट कर सकते हैं। सभी लोग जानते हैं कि बीसीसी में z equal to कितना होता है, टोटल दो होता है। तो अब लोग, हम लोग यहाँ से परसेंटेज पी ई निकाल सकते हैं। Percentage P is equal to Z into प्रत्येक गोले का आयतन, जैसा फॉर्मूला आप पीछे पढ़ चुके हैं। मैं डायरेक्ट यहाँ पर सेट करता हूँ, four by three pi R cube upon A cube into one hundred. अब यहाँ पर z कितना है, two four by three pi बाईस बटा सात, और आर का वैल्यू हम लोग कितना दे दें, under root three A by four का whole cube into one hundred, और यहाँ क्या हो जाएगा ए क्यू। इस तरह से हम लोग आगे बढ़ा सकते हैं इसको। तो अगर हम लोग इसको आगे इस तरह से बढ़ाएंगे तो ये आ जाएगा आपका two into four into twenty two upon twenty one into ये हो जाएगा थ्री रूट थ्री और ये हो जाएगा चौंसठ, और यहाँ पर हो जाएगा ए क्यू, ये भी ए क्यू, और यहाँ पर हो जाएगा एक सौ। इससे इसको हम लोग क्या करते हैं, कैंसिल करते हैं। अब हम लोग देखें यहाँ पर तो इसको हम लोग सोलह को चार मरतबा अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे चौंसठ होगा, और यहाँ पर टू टाइम्स में काट देंगे हम लोग, आठ दूना सोलह। फिर इसको काटते हैं हम लोग दो से ग्यारह मरतबा में, ये चार। अब इसके बाद हम लोग इसको काट सकते हैं सात मरतबा में, यहाँ पर आ जाएगा क्या ग्यारह रूट तीन, और उसके बाद नीचे में अगर हम लोग देखें तो सात चौक अट्ठाईस और गुने में कितना हो जाएगा वन हंड्रेड। तो यहाँ पर हम लोग इसको तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एक दशमलव सात तीन दो और नीचे अट्ठाईस और गुने में हो जाएगा वन हंड्रेड। अब इसको आप कर देंगे मल्टीप्लाई और इसमें आप भाग देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पर लगभग अप्रॉक्स 68 परसेंट। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। आप इसको कैलकुलेट जब करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 60 अप्रॉक्स, ये लगभग वैल्यू हो जाएगा, लगभग मान होगा लगभग 68 परसेंट। और अगर हम लोग वाइड की बात करेंगे तो बहुत ही आसानी से परसेंटेज वाइड्स निकाल सकते हैं। 100 hundred minus sixty eight is equal to दस में से आठ गया कितना बच गया यहाँ पर से दो, और नौ में से छः गया तो तीन, यानी कि 32 परसेंट वाइड हो जाएगा इसका।
I hope कि आपको बहुत आसानी से ये चीज़ समझ में आ गया होगा। जो मेनली काम है वो क्या है, यहाँ से रेडियस निकालना बहुत ही आसान है। बॉडी डायगोनल, बॉडी डायगोनल के लिए जो है यहाँ पर एसी मानेंगे और एसी के लिए क्या फॉर्मूला, क्यूब का विकर्ण रूट थ्री गुने भुजा, और क्यूब एसी क्या है, R plus R plus R, four R root three A, R is equal to इतना आ जाएगा। आराम से आप आर के वैल्यू को यहाँ सेट करेंगे, इसको हम लोग गुना भाग करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और आसानी से हम लोग इसको भाग दे करके 68% निकाल लेंगे। तो आसानी से आपको समझ में आ गया होगा वाइड्स कितना होगा। अब हम लोग देखते हैं packing efficiency in F C C, percentage P E in F C C, face centred cubic unit cell में packing efficiency. सभी लोग जानते हैं जिस तरह से जेड इक्वल टू कितना होता है, 4 होता है। ये पैकिंग, ए, packing efficiency जो है वो सी सी पी के लिए भी होगा और यही सेम इसका जो वैल्यू होगा वो एच सी पी के लिए भी होगा। तो हम लोग इसको देखते हैं आगे जेड। तो सबसे पहले आप देख ले, अगर एक क्यूब हम लोग बनाते हैं इस तरह से, एक क्यूब अगर हम लोग बनाते हैं जिस तरह से आप पढ़ते आ रहे हैं, ये एक क्यूब हमने बना दिया यहाँ से। हम लोगों को मेनली रेडियस चाहिए। अब यहाँ देखिए इसके एक फेस को हम लोग लेते हैं, हम लोग इसके एक फेस को ले लेते हैं। अगर आगे का कोई फेस लेते हैं, यहाँ पर हम लोग इसको एक पार्ट हम लोग लेकर के इसको यहाँ से समझते हैं। एफसीसी जानते हैं आप कि कॉर्नर पर और फेस पर एटम्स होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोग एक फेस को ले लेते हैं इसके इस तरह से, तो एक कॉर्नर पर एक एटम इस तरह से होगा, इस कॉर्नर पर एक एटम होगा और एक एटम इसके फेस पर इस तरह से होगा। अगर हम लोग इसको कंसीडर करते हैं इस तरह से, तो अगर इस पॉइंट से इसको मिला लें एक रेडियस, यहाँ से इसको मिला लें एक रेडियस, यहाँ से लोग मान लेते हैं इस फेस का डायगोनल, इस फेस का डायगोनल मान लेते हैं। तो इसको हम लोग यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से यहाँ तक एक रेडियस हो जाएगा, एक रेडियस इसका यहाँ से यहाँ तक होगा और एक रेडियस यहाँ से यहाँ तक होगा और एक रेडियस इसका यहाँ से यहाँ तक होगा। अब यहाँ हम लोग देखते हैं इसको, ये क्या है, ये फेस, फेस का विकर्ण हो गया, ये सतह इसका जो एक फेस है उसका विकर्ण हो गया। और अगर हम लोग बात करें तो एसी यहाँ पर क्या है, एसी वर्ग, फेस किस तरह का है, वर्ग है, स्क्वायर है, तो वर्ग का विकर्ण एसी क्या हो जाएगा, वर्ग का विकर्ण, एक वर्ग की तरह है, वर्ग का विकर्ण अंडर रूट टू इंटू भुजा, ये होता है। तो एसी को हम लोग लिख सकते हैं R plus R plus R plus R is equal to under root two into A. इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, four R is equal to under root two A, इसलिए R is equal to under root two A by four. यहाँ से ये आ गया। अब यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग बैठा देते हैं फॉर्मूला पर और आसानी से हम लोग इसका परसेंटेज पीई निकाल लेंगे। परसेंटेज पीई के लिए क्या यूज करेंगे, Z into four by three Pi r cube upon a cube into one hundred. Z कितना है? फोर है। फोर बाई थ्री पाई कितना? बाईस बटा में सात, और यहाँ आर का वैल्यू आप कितना देंगे? Under root two a by four का whole cube upon a cube into one hundred. यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसको इस तरह से हम लोग लिखेंगे four into four into twenty two upon twenty one into two root two, इसको आप तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो टू रूट टू आएगा, ए क्यू अपॉन ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, और यहाँ पर आ रहा है क्या, a cube into one hundred. तो ए क्यू से ए क्यू को हम लोग कैंसिल करते हैं। अब यहाँ पर हम लोग इसको देखें तो सोलह बार कट जाएगा, फिर इसको हम लोग चार मरतबा काटेंगे, फिर दो मरतबा काटेंगे, यहाँ से ग्यारह आ जाएगा, और दो से ये दो भी यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। इस तरह से देखें तो ऊपर में बच के क्या आता है, ग्यारह रूट टू, और नीचे में क्या बचता है, twenty one into one hundred. अब क्या करते हैं, ग्यारह, और इसका हम लोग जो जब वर्गमूल लिखेंगे तो one point four one four और नीचे में क्या आ जाएगा, twenty one into one hundred. अब हम लोग क्या लिखते हैं, इसको आप जब मल्टीप्लाई पूरा करेंगे और भाग देंगे तो अप्रॉक्स आपका 74 लगभग जो है packing efficiency ये आएगा। परसेंटेज packing efficiency जो है वो 74 आएगा। और वाइड्स आप निकाल सकते हैं 100 माइनस सेवेंटी फोर, ये आ जाएगा 26। तो बहुत ही आसानी से ये समझ में आपको आ गया होगा। इसमें जो मेनली काम होता है वो होता है रेडियस को पता करना। रेडियस जब आपको पता चल जाएगा बस आसानी से packing efficiency के फॉर्मूला पर सेट करेंगे और आसानी से इसका वैल्यू निकाल लेंगे। यहाँ पर से आप इसका मल्टीप्लाई करके इसको भाग दे करके कैलकुलेशन करके अप्रॉक्स 74% जो है packing efficiency निकालते हैं, और वाइड्स जो होता है वो 26% होता है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। अब।